Colonialism क्या है? प्रैक्टिस है आइडियोलॉजी की। आइडिया आ गया? कहाँ से आया? इंपीरियलिज्म से आया। अब उसकी प्रैक्टिस है। Practice of ideology is known as colonialism. इसमें सेटलमेंट बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। क्या होता है जी कि जो सेटलमेंट है एक ग्रुप की, वो न्यू लोकेशन पे जाती है। इसमें पार्टिकुलर हिस्टोरिकल मैनिफेस्टेशन होती है इंपीरियलिज्म की, specific to certain places and times. ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि colonialism however is only one form of practice from the ideology of imperialism. ठीक है, कि जो इंपीरियलिज्म की आइडियोलॉजी उसमें से एक फॉर्म ऑफ प्रैक्टिस है Colonialism. और अगर हम ब्रॉडर लेवल पर बात करें तो फिर ये क्या बन जाता है? प्रैक्टिस, क्या प्रैक्टिस हो रही होती है? प्रैक्टिस यही हो रही होती है कि एक कंट्री के लोग जिनके पास पावर होती है वो दूसरी कंट्री, दूसरी नेशन जिनके पास पावर नहीं होती, जो वीक होती है, वहाँ पे जाके अपनी कॉलोनीज बना लेती हैं। जाती किससे हैं? जाती वो तिजारत की गर्ज से ही हैं, ट्रेडिंग के लिए ही जाती हैं। लेकिन वहाँ पे जब वो जाती हैं तो ट्रेडिंग के लिए जाने के बाद वो अपनी पावर कायम करके उन लोगों को सप्रेस कर देती है और वहाँ पे उस कंट्री को, उस नेशन को ऑक्यूपाई कर लेती है, अपने अंडर ले आती है। ठीक है, और वो टाइम पीरियड जिस टाइम पीरियड के अंदर कॉलोनाइज़र भी हैं और कॉलोनाइज्ड भी हैं, यानी कि एक कंट्री, एक नेशन के लोग जिन्होंने अपनी पावर कायम की दूसरी नेशन के लोगों के ऊपर, ठीक है, तो वो अपनी पावर कायम करने के बाद क्या कर रहे हैं? उनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, सब्जुगेट कर रहे हैं, सप्रेस कर रहे हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर आपको वो याद हो टाइम पीरियड, जिस टाइम पीरियड पे पार्टीशन हुई थी, तो उससे पहले क्या हुआ था? जब सब कॉन्टिनेंट का टाइम पीरियड था, अंग्रेज़ आए थे ना वहाँ पे, पाकि मतलब मुसलमान हिंदू सब इकट्ठे रह रहे थे, पाकिस्तान नहीं तब बना था, वहाँ पे अंग्रेज़ आए थे, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया? एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया, मार्जिनलाइज करना शुरू कर दिया, सब्जुगेट करना शुरू कर दिया वहाँ की नेशन को, वहाँ के लोगों को। तो वो सारा जो टाइम पीरियड था ना, वो Colonialism का टाइम पीरियड था, वो कॉलोनियल रूल का टाइम पीरियड था। क्लियर हो गया? Colonialism क्या आपको समझ आ चुका होगा, इंपीरियलिज्म भी समझ आ चुका होगा। ये जो Colonialism है ना, ये सारी की सारी प्रैक्टिस है इंपीरियलिज्म की, उसके आइडियाज़ की।